नए साल की पहली चुनौती के लिए तैयार है ब्लू ब्रिगेड। सामने होगी एशियन चैंपियंस श्रीलंका की चुनौती, लेकिन एक यंग साइड के साथ हर चुनौती से निपटने को तैयार हो चुकी है पांड्या की पलटन। विराट, रोहित, भुवनेश्वर जैसे सीनियर खिलाड़ियों की छुट्टी होने के बाद यंगिस्तान को मिल चुकी है टी की बागडोर, जहां पर नए कप्तान हार्दिक पांड्या की अगुवाई में ग्राउंड पर दिखेगी न्यू इरा की पहली झलक। तो आखिर इस न्यू इरा में किन खिलाड़ियों को मिल सकती है Playing 11 में जगह, तो वहीं किसे करना पड़ सकता है अपने मौके का इंतजार। क्या हो सकती है श्रीलंका के खिलाफ पहले टी-20 मैच की प्रेडिक्टेड Playing 11? इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। दोस्तों, नए साल में ग्राउंड पर मेन इन ब्लू मैदान पर लौटने के लिए तैयार है। कल से श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचों की टी-20 सीरीज की शुरुआत हो रही है, जहां पहले मुकाबले में हार्दिक पांड्या एंड कंपनी साल की दमदार शुरुआत करने के इरादे से मैदान में उतरेगी। आपको बता दें, जनवरी से ही टीम इंडिया का घरेलू सीजन शुरू हो रहा है। सीजन की शुरुआत मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम से होगी। मंगलवार तीन जनवरी को भारत और श्रीलंका पहले टी-20 मुकाबले के लिए एक दूसरे से दो दो हाथ करेंगे। यहाँ सभी भारतीय फैंस की नजरें नई नवेली इंडियन टीम के ऊपर रहेगी। हार्दिक पांड्या की अगुवाई में यंगिस्तान के हाथों में अब टी-20 की बागडोर सौंप दी गई है। पूरे दल में किसी भी सीनियर खिलाड़ी को मौका नहीं मिला है। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव के ऊपर अब उप कप्तानी की जिम्मेदारी भी आ चुकी है। ऐसे में यंगिस्तान एक बार फिर धमाल मचाने के लिए तैयार बैठी होगी। हालांकि पांड्या एंड कंपनी के लिए चुनौती इतनी आसान नहीं रहने वाली है, क्योंकि सामने एशियन चैंपियंस श्रीलंका की टीम रहेगी। इसे श्रीलंका ने पहले एशिया कप में भी टीम इंडिया को हराकर घर भेजा था। ऐसे में एक तरह से ये भारत के लिए एशिया कप की हार का बदला लेने का भी मौका रहेगा। ऐसे में मौजूदा स्क्वाड पर नजर डालते हुए अगर भारत की परफेक्ट Playing 11 बनाई जाए तो फिलहाल ओपनिंग के लिए टीम इंडिया के पास तीन विकल्प रहने वाले हैं। इसमें ईशान किशन का नाम लगभग लगभग Playing 11 में पक्का है। जिस तरह से इस खिलाड़ी ने दोहरा शतक लगाकर सनसनी मचाई है, टीम में उनकी जगह पर कोई संदेह नहीं है। लेकिन दूसरे ओपनर के लिए लड़ाई गिल और गायकवाड़ के बीच रहेगी। गायकवाड़ कुछ महीने टीम से बाहर होने के बाद वापसी कर रहे हैं, तो वहीं गिल को न्यूजीलैंड दौरे पर स्क्वाड में रखा गया था, लेकिन Playing 11 में मौका नहीं दिया गया। हालांकि खबरों के मुताबिक शुभमन गिल कल अपना पहला टी-20 डेब्यू करते नजर आ सकते हैं। इसके बाद उपकप्तान के रूप में नियुक्त किए गए सूर्य कुमार यादव तीन नंबर की भूमिका निभाएंगे, जबकि कप्तान हार्दिक पांड्या मिडिल ऑर्डर में एक नए रोल में नजर आने वाले हैं। वहीं संजू सैमसन और दीपक हुड्डा के ऊपर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके विपक्षी टीम को बैकफुट पर लाने का दारोमदार रहेगा, जबकि वाशिंगटन सुंदर अपने शानदार फॉर्म को श्रीलंका के खिलाफ भी जारी रखना चाहेंगे। इधर गेंदबाजी की बात करें तो हर्षल पटेल इस टीम में बॉलिंग ऑलराउंडर के तौर पर नजर आ सकते हैं और नंबर आठ पर बल्लेबाजी से भी योगदान दे सकते हैं। वहीं पर अर्शदीप और उमरान मलिक की जोड़ी गेंद से श्रीलंकाई टीम पर कहर बरपाते नजर आएगी।
इसके अलावा leg spinner Yuzvendra Chahal spin department का दारोमदार संभालते नजर आएंगे। तो दोस्तों, आपके हिसाब से श्रीलंका के खिलाफ टी-20 मुकाबले के लिए क्या होनी चाहिए भारतीय टीम की परफेक्ट Playing 11? हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।